Hello students, welcome back to the channel Dinesh sir. बहुत सारे बच्चे कमेंट करते रहते हैं हमेशा कि सर हमारे स्कूल में कॉलेज में एग्जाम ली जा रही है, हम कैसे तैयारी करें। तो यहाँ पर दो बातें खड़ी हुई हैं कि क्या स्कूल और कॉलेजेस Online या ऑफलाइन तरीके से अभी एग्जाम अरेंज कर सकते हैं यूनिट टेस्ट या सेमेस्टर के नाम पर। और बहुत सारे टीचर्स का भी कंप्लेंट है कि उन्हें जो है कोई सुविधा नहीं है, ट्रेन बंद है, कोई यातायात के साधन नहीं है, फिर भी स्कूल कॉलेजेस में बुलाया जा रहा है ड्यूटी पर, तो क्या उन्हें स्कूल कॉलेजेस में जाना है? तो इसका पूरा जो जवाब देता हुआ एक circular रिलीज हुआ है मुंबई के जो उप शिक्षण उपसंचालक है उनके जरिए। तो क्या है वो चीज़ मैं डिटेल में आपको बताऊंगा। दो बातें हैं, एक तो जो शिक्षण उपसंचालक है उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि किसी भी स्कूल या कॉलेज में बारहवीं तक का, ओके, बारहवीं तक का जो है किसी भी स्कूल या कॉलेज के अंदर कोई भी एग्जाम जो है कंडक्ट करने का Online या ऑफलाइन के तरीके से जो शिक्षा विभाग है उसका कोई circular नहीं है, ऐसा कहा नहीं गया और ऐसा लेना नहीं है एग्जाम जब तक कि आगे कोई जानकारी ना दी जाए। और दूसरी बात है कि जो टीचर्स है उनको बिना कारण जो है स्कूल या कॉलेजेस में नहीं बुलाना है, क्योंकि Work from home का circular जो आया था वो लागू है। टीचर्स को Work from home करना है, अगर टीचिंग करना है तो घर से Online टीचिंग करना है। तो उन्हें जो इंचार्ज है या प्रिंसिपल है, हेडमास्टर है, वो स्कूल कॉलेज में ना बुलाए बिना कारण के। तो ये सारी बातों से रिलेटेड एक circular रिलीज हुआ है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। और ये सारी बातें जो है लोकमत न्यूज़पेपर में भी आया हुआ है। क्या circular रिलीज हुआ आओ मैं डिटेल आपको बताता हूँ कि यहाँ पर आप देख सकते हो विभागीय शिक्षण उपसंचालक कार्यालय मुंबई, उन्होंने सीधा जो एक लेटर, पहले तो बताऊंगा कि जो शिक्षक भारती करके टीचर की संगठना है उस कार्याध्यक्ष सुभाष किशन मोरे, उन्होंने दो बार लेटर भेजा था शिक्षण उपसंचालक को कि बिना कारण जो है टीचर्स को जो स्कूल कॉलेजेस में बुलाया जा रहा है और एग्जाम वगैरह अरेंज करने के नाम पर। तो यहाँ पर जो जितने भी शिक्षणाधिकारी हैं, मनपा के हों या EIGB जो होता है जिसके अंडर में सारे स्कूल कॉलेजेस आते हैं, 9, 10, 11, 12, वो शिक्षणाधिकारी प्राथमिक पालघर, रायगढ़, ठाणे, ओके, नई मुंबई, ठाणे, सभी के सभी एजुकेशन ऑफिसर को बुलाया कि उनके अंडर में जो स्कूल कॉलेजेस हैं उनके जो एग्जाम्स है उसको अभी किसी भी प्रकार की कोई एग्जाम कंडक्ट ना की जाए, ना तो Online तरीके से ना ऑफलाइन तरीके से। यहाँ पर आप देख सकते हो विषय है शिक्षकांना विनाकारण शाळेत बोलावले व परीक्षा बोलावणे व परीक्षा आयोजनाबाबत। तो यहाँ पर इन्होंने इनके लेटर का जवाब दिया है सुभाष किशन मोरे जी के, जो शिक्षक भारती के कार्याध्यक्ष हैं, कि उन्होंने ये उनको जो है नज़र में लाया, कंप्लेंट किया, शिकायत की और Work from home की सहूलत दी गई है, शिक्षक लोगों को Work from home की सहूलत दी गई है। और बहुत सारे स्कूल कॉलेजेस जो है सिर्फ साइन करने के लिए स्कूल में बुला रहे हैं टीचर्स को, ऐसा जो शिक्षण कार्यालय है उनके ध्यान में आया है। तसेच कोरोनाच्या काळात शाळा बंद असला तरी शिक्षक Online शिकवित असून अनेक शाळा आठवड्यातून एकदा दोनदा शाळेत केवळ सहीसाठी बोलावित आहेत। हजर न झाल्यास पगार कपात केली जात आहे। अनेक कर्मचारी ठाणे, नवी मुंबई, रायगड व पालघर जिल्ह्यात राहत असल्याने व लोकल ट्रेन बंद असल्याने खाजगी वाहने करून शाळेत येत आहेत।
तीन ते चार हजार रुपये खर्च करून शाळेत यावे लागत आहे। सीधा सीधा ये जो कंप्लेंट था टीचर्स की ओर से जो शिक्षण उपसंचालक को, तो उनके ध्यान में ये आया है कि स्कूल कॉलेजेस बंद है, Work from home का circular भी है 24 जून का, यहाँ देख सकते हो 24 जून को निकला था कि टीचर्स घर से ही काम करें, पढ़ाएं। ओके, फिर भी इनको बुलाया जा रहा है, जिससे उनको लोकल ट्रेन बंद होने की वजह से प्राइवेट कार वगैरह करके आना पड़ रहा है, 3 से 4 हज़ार रुपये खर्च हो रहे हैं। तो ये बहुत ही बड़ी बात है। और मुंबई के अंदर कुछ टीचर्स ऐसे हैं जिनको कोविड की चपेट में आने की वजह से मृत्यु भी हो चुकी है। ओके, तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, ये जो मुद्दा है इसको उठाया गया है। और प्रथम चाचणी व सहामाही परीक्षा आयोजनाबाबत शिक्षण विभागाने कोणतेही आदेश दिलेले नसताना काही शाळांनी परीक्षा आयोजनाबाबत सूचना केल्या आहेत असे निवेदनात नमूद केले। यानी कि शिक्षण विभाग की तरफ से कोई भी ऐसा आदेश नहीं है कि स्कूल और कॉलेजेस को यूनिट टेस्ट लेना है, सेमेस्टर एग्जाम लेना है, फिर भी जो कॉलेजेस और स्कूल अरेंज कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ पर दो बातें स्पष्ट की गई है। पहला, ऑनलाइन शिक्षा यानी ऑनलाइन टीचिंग के अलावा स्कूल कॉलेजेस को किसी भी टाइप का ऑनलाइन या ऑफलाइन एग्जाम नहीं लेना है। ओके, और शिक्षक या कर्मचारी जो है वो Work from home कर रहे हैं, ऑनलाइन काम कर रहे हैं, उसको ध्यान में रखकर उनका पेमेंट नहीं रोकना है। तो इससे रिलेटेड ये जो circular है ये रिलीज हुआ है। किसने रिलीज किया है? 23 अक्टूबर के दिन जो है विभागीय शिक्षण उप संचालक कार्यालय मुंबई, इनके अंडर से ही इलेवेंथ के एडमिशन होते हैं, इलेवेंथ ट्वेल्थ का पूरा कंट्रोल इनके अंदर ही होता है। और पूरा जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है उसका एक विभाग है मुंबई का, जिसके शिक्षण उप संचालक है। ठीक है, लोकमत न्यूज़पेपर ने भी इसको आज के दिन कवर किया है, कल circular निकला था और उसमें वही सारी बातें बताई है। तो अगर आपके स्कूल कॉलेजेस में किसी भी प्रकार की ऑनलाइन या ऑफलाइन एग्जाम हो रही है तो अब आगे चल के ये आदेश उनको मिलने वाला है स्कूल कॉलेज को, तो वो नहीं होगा जब तक कि कोई आदेश ना आ जाए। और दिवाली के बाद स्कूल कॉलेजेस खोलने के लिए कहा गया है, तो जब तक वो खोला ना जाए ऑनलाइन टीचिंग के साथ एग्जाम लेने के लिए मना कर दिया गया है। दूसरी बात, टीचर्स को स्कूल कॉलेजेस में जाने के लिए मना कर दिया है जब तक कोई जरूरी काम ना हो। तो यही आज का अपडेट है आपके लिए, मेन है स्टूडेंट्स के लिए कि अब अगर कोई ऑनलाइन या ऑफलाइन आपकी एग्जाम होने वाली थी यूनिट टेस्ट या सेमेस्टर, तो वो नहीं ली जाएगी इस circular के जरिए। ऐसी जानकारियां मैं लगातार लेकर आते रहता हूं आप लोगों के लिए। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो। मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। Bye everyone.